वेल्कम स्टुडेंट्स स्फेरिकल अस्ट्रोनॉमी चैप्टर थ्री लेक्चर थ्री आज हम कुछ कोश्चन्स करने जा रहे हैं एक्चुली एक ही कोश्चन है इसके थ्री पार्ट्स है यह हम आज करेंगे इट इस इंपॉर्टन कोश्चन तो यह जितने भी कुश्चन्स आप राइट एंगल ट्रेंगल से रिलेटेट इस चैप्टर में कर रहे हैं उन सारे कुश्चन्स में जो की फंक्शन है यानि जो मुख्य कार रहे हैं वो है आपको नेपियर्स रूल अप्लाई करना आना चाहिए पहला तो काम यह है नेपियर्स रूल का जो मैंने आपको तरीका बताया था फंस लेक्चर में उसको आपको बार बार रिवाइस करना है बार बार उसको अप्लाई करना है नेपियर्स रूल किसी भी राइट एंगल इसफेरीकल ट्रैंगल में फंडामेटर फॉर्मलेस लिखने का स्चल्टकरत तरीका होता है इसमें हम राही एंगल्यूट्यल से रिलेट्टड फाइव इस покуп पार्ट lолж College मित दो एंगिल जो अदर द्थन डायित लें उनके कवली मिन्ट होते हैं और एकुबरेनस LOVE लाक्रांक इसके horses और 1990 की चया लिए कि waves मैं आट साया कि मिटल पार्ट को सले Kent common उसी ओंडर में लिखने किकल perceived to 10 of the adjacent parts और दूसरा वाला होता है साइन अफ दा मिडल पार्ट एक वस्टू को साइन अफ पॉसिट पार्ट ये सारी बात है मैं आपको पहले explain कर चुका हूं अब देखिए ये present जो question हम ले रहे हैं इसके अंदर ये एक right पॉइंट से यहने कि C is the vertex where the right angle triangle where right angle is located तो अगर हम इस पॉइंट C से हाइपोटुनियस इस triangle का हैपोटुनियस कोन है AB अगर अपने C से AB पर एक perpendicular डाले पर्पेंडिकुलर आर्क तो आप देखिए CD ये आपका देखिए बना कर बता रहा हूं मैं आपको ये तो हाप देखिए इदर ये है AB ओके ये वाली AB मैं यहां बना कर बता रहा हूं आपको और ये आपका point है C तो C से हमने यहां क्या कर रहे हैं C से एक perpendicular drop कर रहे है on the arc AB इस perpendicular का ये point हमने D mark किया foot को और ये length हमको alpha given है CD length तो अब आपको prove करना है ये first result क्या कहता है first result कि इस perpendicular arc जो हमने अभी भी drop किया के cot का square square of the cot of this arc perpendicular arc is equals to cot square of the sides कौन सी sides जिनके between right angle बन रहा है यह right angle किनके बीचे बन रहा है right angle is happening with forming between AC and BC तो AC और BC जो है AC के length देखिए B है और BC के length A है तो इसके cot का square बराबर cot square A plus cot square B यह मुझे प्रोव करना है तो यह काम हम करेंगे देखिए नेपेस दूल की help से करेंगे कैसे यह दोनों मैंने आपको दो right angle triangle actually यह जो diagram है आपको इधर देखिए आप इसका अंदर तीन right angle triangle triangle है एक तो बड़ा बड़ा दिख रहा है आपको ABC उसको हम बिल्कुल use नहीं कर रहे है जो जब मैं कह रहा हूं कि CD is the perpendicular इधर देखिए आप यह CD when I am saying CD is the perpendicular it means यह angle 90 और यह angle भी 90 है इसका मतलब यह जो दो triangle दिख रहे हैं आपको एक तो दिख रहे हैं आपको CDB और एक दिख रहा है CDA तो CDB right angle triangle के यह circular parts है है ना triangle CDB और यह जो circular parts हैं यह triangle CDA के हैं तो आप देख लीजिए circular parts में का में circular part लिखना तो मैं आपको इसके इंदर explain करता हूं CDB के इंदर देखिए सबसे पहले हम क्या यहां पर देखेंगे circular parts के लिए कि right angle किन sides के बिटन बन रहा है तो इस triangle में right angle बन रहा है मेरा BD और alpha के between side BD दिख रहा है को यह side BD और alpha side तो यह मैंने देखिए BD और alpha लिख दिया उसी order में लिखा मैं BD से चलकर clockwise चल रहा हूं तो मैं BD से चला तो मैं alpha पर आगया 85 लिख दिया मैंने फिर जम बे alpha से आगे चला तो मुझे angle मिला Dạ तो मैंने इसका लिख लिखाए complement है ना फिर जम्मैं थीता से आगे चला तो मुझे side मिली A तो मैंने A के लिख लिख ली compliment फिर जब मैं A से आगे चला तो मुझे angle मिल गया B यह angle तो मैंने इसका लिख लिया compliment तो in this way I have written five circular parts in the triangle CDB और similarly आप यहां पर CDA के लिए भी circular parts मैंने लिखे आप देख लेना अब मैंने इस question को करने की trick लिखी है वो मैं आपको और समझा देता हूं हमको क्या करना है हमको इन दोनो रायट यंगल ट्रैंगल में एक तो CDB में और CDA में हमको नेपिस rule apply करने हैं का दोनों में apply करेंगे जब हम CDB triangle में नेपिस रूप्लाई करेंगे तो हम अब यहां पर दो नेपिस सूल है उसके नदर भी डिपेंड करता है मिडल पार्ट किसको ले रहे हो उसके रहे हो सारे टोटल तो दस बनते हैं तो हम को यहां पर यही बात में दमाग में रखनी है कि हम इस ट्राइंगल में वो नेपिस तूल अप्लाई करेंगे जिसमें एक तो मेरा डिजाइड कॉंट क्वांटिटी में एक मुझे चाहिए एक मुझे सब्सक्राइब एंते इन तीनों में से कौन-कौन साथ कुंटरी मुझे यहां दिख रही है इसमें इसानियर्फा और दिखरी एक यह डिजाइड कॉंटूटुट से ला और और इस इसमें अगर देखो इस वले में इसे मुझे दिख लिए अलफा और बी डिजाइट क्वांटरी तो अब आपको याद क्या करना है कि जब मैं इसमें नेपियस रूल अप्लाई करूंगा तो इस तरह से अप्लाई करूंगा कि एक तो इसमें अलफा और एपियर हो और एक थीटा आपियर हो अब नाव वाट इस थीटा यह शायद में आपको बताना भूल गया इधर देखिया थीटा यहां इस पिक्चर में दिख रहा है क्लियर थीटा हमने इस एंगल को एजूम कर लिया है कौन सा एंगल है एंगल BCD तो अगर यह थीटा है तो यह वाला ऑप्ला करने है सो एट यह मुझे वने पिस रूपलाई करना도 इंवा हमाल व्री एंजभी ओर झैख गो इन्वाल बैकर इक 많ए तेटा है इसमें अब्तागे करने मारे चैख बेक्चेन 252- Nada अलपको सक्षिंगी तो इस प्रकार मुझे दो रिलेशन में उप्टेन हो जाएंगे, एक रिलेशन में अलफा ए और थीटा होगा, और एक रिलेशन में अलफा बी और थीटा होगा, अब इन दौनों रिलेशन से मैं थीटा को अलिमिनेट कर दूगा, जो कि थीटा हमने एज्यूम किया है, तो उ तो उसके elimination से जो result obtain होगा उसमें alpha होगा A होगा और B होगा और वो ही मुझे यहाँ पर प्रूव करना है तो देखिए आप अब अगर मैं आप सिर्फ कहूं कि इस इस figure में आप नेपय हसूल सोचिए जिससे की alpha A और theta involved हो जाए जिसमें तो naturally आप देखिए यह तीनों चुकी circular part हमारे adjacent है consecutive में तो इसमें नेपय हसूल लगेगा first वाला ठीके ना चुकि अगर तीन circular part consecutive में तो first ही लगेगा इसमें भी तीनों circular part consecutive में इसमें भी first लगेगा तो आप बताईए अगर इन तीनों को लेकर मुझे नेपय हसूल apply करना है first वाला तो this will be my middle part and these two will be my adjacent part similarly यहाँ पर यह मेरा middle part हो जाएगा और यह दोनों adjacent part हो जाएगे ठीक है ना तो आप देखिए यह नेपयसूल लगाया मैंने cdb में तो यह result आ गया और फिर नेपयसूल लगाया मैंने cda में तो यह result आ गया इन दौनों का मैंने number डाल दिया one and two अब यह जो number में आ रहे हैं इनके अंदर desired quantities है a, b, alpha और एक theta और है तो theta को मुझे eliminate करना है तो what should I do to eliminate theta between one and two तो आप देखिए यहां पर आ रहा है cos theta, यहां पर आ रहा है sin theta तो मैं इनका square करके add करने से one आ जाएगा यहां पर theta eliminate हो गया और rest is the required result which we are obtaining कुल मुला के आपको क्यार रखना है कि यह जो मेरा result है यह दो नेपिरस rule जिसमें की alpha, a और theta आ रहा है और दूसरे में alpha, b और theta आ रहा है में theta को eliminate करने से मिलता है similarly जो second वाला result है यह वाला देखिए अब यह result यह भी ऐसा ही मिलेगा आपको दो नेपिरस rule लिखने है जिसमें एक में alpha, a और theta हो और एक में alpha, b और theta हो तो उन दौनों में से जब हम theta को eliminate कर देंगे तो alpha, a और b वाला result मिल जाएगा अब आप सोच लीजे कि अगर आपको यहां पर इस triangle में मलता है triangle तो नहीं है circular parts हैं तो अगर यह c db triangle के corresponding circular parts हैं तो इसमें मैं क्या करूँ ता कि मुझे alpha, theta और b को लेकर alpha, theta, b को involve करने वाला नेपयस rule आ जाए similar I, इसमें मैं किस ता है नेपयस rule आ जाए ता कि alpha, a और theta को involve करने वाला नेपयस rule आ जाए अब आप इसको सोच भीएए Ah तो देखिए यहां पर क्या है कि अगर मैं यहाँ पर सारे को ध्यान से देखूं तो देखिए आप कौन-कौन से मुझे यहाँ पर कौन-कौन से मुझे यहाँ पर डाटा इन्वाल्व करने है अलफा थीटा और बी तो देखिए आप यह रहे अलफा थीटा और बी क्या यह तीनों कौन से किटी में नहीं तो यह अब इसमें किसे क्या पता बड़ा कि नेपिस फूल सेकंड अप्लाई होगा अब सेकंड में भी बिल्कुत रहला ध्यान से आप सोचोंगे तो पता बढ़ जाएगा यह मेरा बनेगा मिडल पार्ट और यह मेरे बनेंगे अपोसेट पार्ट ठीक है तो साइन अब दा मिडल पार्ट इस इक्वेस टू कोस अपोसेट पार्ट प्रोड़क्ट और कोस अपोसेट पार्ट सिमिलरी इस वाले में देखिए अप इसमें अलफा ए और थीटा है यह देखिए अलफा और थीटा इसमें यह म Napier second rule in triangle CDB for the middle part by way to minus B यह आपको rule mention करना है first or second कौन सा लगा रहे हो आप तो sign of the middle part is equals to product of the cost of the opposite part यह आ गया similar इसमें आ गया अब वही वाला काम इन दोनों से मुझे theta को eliminate करना है तो देखिए आप वही काम करेंगे square of the three square plus four square ऐसा करने से आप रिजल मिल जाएगा तो यह आप कर लीजेगा फिर आप देखिए last result जो हमारा है जो बुझे प्रूब करना है यह वाला इसके अंदर आपको पिल्कुल strict तीनों question की same है आपको दोनों triangles में वह नेपेस रूल apply करने हैं जिसमें alpha आए थीटा आए और ADI क्योंकि इसमें ADR है और दूसरे नेपेस दूसरे triangle में alpha आए थीटा आए और BDI पहले अगर आपने यह सोच लिया देन यह करना बहुत इसी हो जाएगा कि कौन सा हमें नेपेस रूल लगाना है फास्ट और सेकेंड और उसके अंदर भी फिर middle part किसको लेना है क्योंकि सारा खेल इसी का है एक तो to decide which नेपेस दूल फास्ट और सेकेंड एंड तो side which part will be taken as the middle part ठीक है अब आप खोदी बताईए देखिए यही प्रैक्टिस है कि इसके अंदर मुझे कौन कौन से पार्ट लेने हैं alpha alpha theta और bd तो alpha theta और bd कहा है बताओ यहां पर यह देखिए alpha theta और bd क्या यह थीनों consecutive है yes तो अगर consecutive है तो इस पर आपने एपस्ट कोंसा लगाएंगे first consecutive में first लगता है और non consecutive में second लगता है अब इसमें middle part को होन है बिलकुल कोई choice ही नहीं हमारे पास middle part यहीं है इसमें तो sign of the middle part is equal to 10 of the adjacent part ऐसे इसमें कर लेना तो देखिए आपके दोनों अपने apply कर दी यहां पर बकाइदा आपको लिखने का तरीका आना चाहिए कि विच ने पर लगा रहे हैं किस triangle में लगा रहे हैं और middle part किसको लेके लगा रहे हैं यह देखिए five and six अब आपको क्या eliminate करना है theta तो eliminate करने के लिए आपको देखिए यहां पर इनका square करके add नहीं करना पड़ेगा किको situation पर depend करता है यहां पर quad theta और 10 theta आ रहा है तो इन दौनों equations को मैंने multiply कर दिया five into six कर दिया तो sin alpha into sin alpha sin square alpha और यह 10 BD into 10 AD आ गया तो this result is proved तो I hope कि आपको यह समझ में आ गया होगा thank you very much